आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं cefakind dry syrup 125 mg के बारे में। इसको आप सेफरोक्सिम एक्सीटेल ओरल सस्पेंशन भी बोल सकते हैं। cefakind dry syrup क्या है, इसके अंदर मेन कंटेंट क्या होता है, कौन कौन सी कंडीशंस में डॉक्टर आपको ये लिख के देते हैं, इसका dosage बच्चों में क्या रहने वाला है, कितने टाइम तक डॉक्टर इसको यूज़ करने को बोलते हैं, ये syrup जो है किस तरीके से आपको बनाना है, यानी किस तरीके से इसको ड्राई syrup रहता है ना, तो किस तरीके से आप इसको रेडी कर सकते हैं यूज़ के लिए, और इस syrup को लेने के बाद बच्चों में क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, किनको इस syrup को नहीं देना चाहिए, ये syrup किस तरीके से काम करता है, इसके सब्सटीट्यूट्स क्या-क्या हैं, इसका मूल्य कितना है, कहाँ से आप इसको खरीद सकते हैं, पूरी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube channel venkatesh h pujar और मैं हूं डॉक्टर venkatesh h pujar। आइए आज की चर्चा को शुरू करते हैं। cefakind dry syrup देखिए, यह एक एलोपैथिक syrup है और यह एक एंटीबायोटिक syrup है जो कि प्रमुखतः इस्तेमाल की जाती है बच्चों में होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए। cefakind dry syrup जो है इसके अंदर मेन कंटेंट होता है सेफोरॉक्सिम, जो कि 125 के एम जी के डोज में रहता है। और जो सेफोरॉक्सिम सिरप्स हैं ये 125 एम जी में भी मिल जाता है, 250 एम जी में भी मिल जाता है। लेकिन जो cefakind dry syrup है इसके मार्केटर है मैनकाइंड फार्मा, और इस syrup को 30 डिग्री सेल्सियस के नीचे नीचे स्टोर करना रहता है। मतलब आप आपके घर के नॉर्मल तापमान में इस syrup को रख सकते हैं। यदि आप जहां रहते हैं वहां बहुत ज़्यादा तापमान ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, ऐसे कंडीशन में इस syrup को आप यूज़ करने के बाद फिर से फ्रिज के अंदर भी रख सकते हैं। बात करेंगे कि कौन-कौन सी कंडीशंस को ठीक करने के लिए बच्चों में इस syrup को दिया जाता है। तो देखिए, यदि आपके बच्चों को लंग्स में इन्फेक्शन रहता है, श्वास कोश में इन्फेक्शन रहता है, उनको श्वास लेने की समस्या आ रही है, जैसे कि निमोनिया हो गया। निमोनिया में क्या होता है, बच्चों की छातियों में पानी भर जाता है, फुफ्फुस में, लंग्स में पानी भर जाता है, पस भर जाता है, कभी-कभी ब्लड भी वहाँ पे क्लॉट हो जाता है। तो निमोनिया की समस्या है या फिर यदि आप किसी भी तरीके का श्वास कोश संबंधित कोई समस्या आ रही है, उसको ठीक करने के लिए लिख के दिया जाता है। या फिर बच्चों में कान में कोई इन्फेक्शन हो गया है, गले में कोई इन्फेक्शन हो गया है, नाक में साइनस का इन्फेक्शन हो गया है, या फिर मूत्र नली में कोई इन्फेक्शन, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया है, त्वचा में कोई इन्फेक्शन हो गया है, सॉफ्ट टिश्यूज़ में कोई इन्फेक्शन हो गया है, या बच्चों के जो बोन्स है, हड्डियों में कोई इन्फेक्शन हो गया है, जॉइंट्स में कोई इन्फेक्शन हो गया है, या फिर बच्चों के ऑपरेशन के दौरान, सर्जरी के दौरान कोई इन्फेक्शन हो गया है, या फिर बच्चों में टॉन्सिलाइटिस की समस्या आ गई है, गले में जो सूजन आ जाती है वो समस्या है, या फिर बच्चों के हाथों में, पाँव में कहीं घाव हो गया है जो कि भर नहीं रहा है, या फिर घाव में कहीं पस हो गया है, तो इन सब कंडीशंस को ठीक करने के लिए इसको लिख के दिया जाता है। यदि बच्चों को एब्डोमेन इन्फेक्शन है, पेट में कोई समस्या आ रही है, वहाँ इन्फेक्शन हो गया बैक्टीरियल, उसको भी ठीक करने के लिए इसको लिख के दिया जाता है। इसी तरीके से और भी बहुत सारी अन्य समस्याएँ हैं जहाँ डॉक्टर अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको ये लिख के दे सकता है, वहाँ भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इस सिरप को फ्लू और कॉमन कोल्ड में नहीं लेना है, वहाँ इसका कोई काम नहीं है। बात करेंगे अब जो cefakind dry syrup है इसके dosage के बारे में कि डॉक्टर किस तरीके से बच्चों को इसको कैलकुलेट कर कर देते हैं या दिया जाता है। तो देखिए cefakind dry syrup जो है इसका content cefuroxime रहता है। तो सेफारॉक्सिम का डोज जो होता है बच्चों में वो होता है 15 mg प्रति केजी प्रति dose. I repeat 15 mg पर केजी पर डोज। इसको कैलकुलेट कर कर दिन में दो बार इसको दे सकते हैं। इसको खाना खिलाने से या फिर फीडिंग करने से पहले दे सकते हैं या फिर खाना खिलाने के बाद भी दे सकते हैं, लेकिन मोर प्रेफरेबली खाना खिलाने के बाद या फिर फीडिंग के बाद ही देने को डॉक्टर बोलते हैं। तो एक उदाहरण के तौर पर मैं आपको समझाना चाहूँगा। मान लीजिए बच्चे का जो वेट है वो है चार के जी, तो सेफारॉक्सिम का जो क्या था कैलकुलेशन का 15 एम जी पर के जी। सो उस हिसाब से क्या हो जाता है 15 इंटू फोर, फिफ्टीन को चार से गुणा कर दे कितना हो जाता है 60 एम जी। तो 60 एम जी जो है इस बच्चे को सुबह भी 60 एम जी देना है, शाम को भी 60 एम जी देना है। तो इस तरीके से ये कैलकुलेट होता है। तो ये जो सिरप है ये सिरप पाँच एम एल में एक सौ पच्चीस एम जी सेफारॉक्सिम रहता है। तो वहाँ कैलकुलेट करना है, तो कैलकुलेट करने से क्या हो जाता है 25 एम जी प्रति एम एल हो जाता है। तो उस हिसाब से इस बच्चे को 2.2 एम एल सुबह देंगे, 2.2 एम एल रात को देंगे। तो इस तरीके से इसको कैलकुलेट करके डॉक्टर आपको देते हैं, या फिर आपके ट्रीटिंग डॉक्टर जिस हिसाब से आपको या बच्चों को ये दे रहे हैं उस हिसाब से भी आप इसको दे सकते हैं। बात करेंगे कितने दिन तक इस सिरप को डॉक्टर आप बच्चों को लेने को बोलते हैं। तो देखिए वो डिपेंड करता है आपके ट्रीटिंग डॉक्टर पे कि जब डॉक्टर आपके बच्चों का हिस्ट्री लेते हैं, उनको क्लिनिकली एग्जामिन करते हैं, उनके ब्लड टेस्ट वगैरह देखते हैं, या फिर छाती में कहीं इन्फेक्शन हुआ है एक्सरे वगैरह देखते हैं, तो इन सब चीज़ों पे डिपेंड करता है। और कौन सी कंडीशन के लिए डॉक्टर ये सिरप बच्चों को लिख के दे रहे हैं उस पर भी डिपेंड करता है। इसीलिए ट्रीटिंग डॉक्टर आपको जितने दिन तक इसका इस्तेमाल करने को बोल रहे हैं उतने दिन तक आप इसको ले सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। लेकिन प्रेफरेबली देखिए पाँच से बीस दिन तक तो ये मिनिमम टाइम ड्यूरेशन रहता है।
इसके अलावा अगर इन्फेक्शन लेवल बहुत सीवियर है तो ज़्यादा दिन भी इसको दिया जा सकता है। इन्फेक्शन लेवल कम है तो कम कम दिनों में भी इसको दिया जा सकता है। अब हम बात करने वाले हैं इस सिरप को बच्चों को देने के लिए रेडी कैसे करना है। तो देखिए cefakind dry syrup जो है तो नाम में ही है ड्राई, तो ये एक पाउडर फॉर्म में आता है। तो देखिए इसमें आपको एक ड्राई पाउडर का एक बॉटल मिलता है और उसके साथ एक डिस्टिल्ड वाटर मिलता है। तो डिस्टिल्ड वाटर जो है उसको आपको नेक जो रहता है गर्दन, उसको घुमाकर ओपन कर लीजिए। ड्राई पाउडर वाले बॉटल में वो जो डिस्टिल्ड वाटर है उसको पूरा डाल दीजिए और ढक्कन बंद कर कर अच्छे से उसको शेक कर लें। अब जो है ये सिरप यूज़ करने के लिए रेडी हो चुका है। यहाँ पर हमको एक जो बात सावधानी रखनी चाहिए कि एक बार यदि सिरप ओपन कर लिया है तो जितने दिन तक डॉक्टर ने यूज़ करने को बोला है उतने दिन तक यूज़ कर कर इसको फेंक दें। इसको रख कर फिर से यूज़ नहीं करना है। और डॉक्टर ने जितने दिन तक आपके बच्चों को इस सिरप को लेने को बोला है उतने दिन तक बराबर डालना है। कुछ पेरेंट्स क्या करते हैं, एक दो दिन डाल दिया, बच्चा ठीक हो गया, फिर इसको स्टॉप कर देते हैं। ऐसा नहीं करना है। ऐसा यदि आप करते हैं तो आपके बच्चे को फिर से री इन्फेक्शन हो सकता है। बात करते हैं इस सिरप से होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो देखिए साइड इफ़ेक्ट जो है ज़रूरी नहीं है जो इसको लेता है हर एक को हो, किसी किसी को ही होता है। अगर होता है तो क्या हो सकता है उसके बारे में मैं बता देता हूँ। जैसे कि बच्चों को उल्टी आने जैसा लगना, उल्टी करना, पेट में बहुत ज़्यादा मरोड़े उठना, दस्त लग जाना, एलर्जिक रिएक्शंस होना और लीवर एंजाइम्स जो हैं वो बढ़ जाते हैं। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट होते हैं। बात करेंगे इस सिरप के contraindications के बारे में कि किन लोगों को इस सिरप को यूज़ नहीं करना चाहिए। तो देखिए इस सिरप का जो कंटेंट है सेफोरॉक्सिम, यदि उससे आपको एलर्जी है तो इसका इस्तेमाल ना करें। और जो किडनी पेशेंट्स हैं वो यदि डॉक्टर आपको लेने को बोल रहे हैं तो अपने बच्चों को दीजिए, नहीं तो इसको किडनी पेशेंट्स को यूज़ नहीं करना है। बात करेंगे ये जो सिरप है किस तरीके से काम करता है। तो देखिए जैसे मैंने आपको बताया था ये एक एंटीबायोटिक सिरप है। तो ये क्या करता है, बैक्टीरिया को मार देता है। किस तरीके से ये जो बैक्टीरिया जो है अपने ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर बनाता है, कवरिंग बनाता है, सेल वॉल बनाता है, तो उसको ये नहीं बनाने देता है, जिस वजह से बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, मर जाते हैं। जिस वजह से जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से आपको जो लक्षण हो रहे होते हैं वो लक्षण कम होते जाते हैं और आपके जो है राहत मिलना शुरू हो जाता है। बात करते हैं इस सिरप के सब्सटीट्यूट्स के बारे में। तो देखिए cefakind dry syrup जो है ये एक ब्रांड का नाम है, इसके अंदर कंटेंट सेफारॉक्सिम है। तो सेफारॉक्सिम कंटेंट वाले ही बहुत सारे फार्मास्यूटिकल कंपनी अपने सिरप्स बनाती हैं। कुछ अलग ब्रांड्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि Altacef suspension, Zocef dry syrup, Cefurox dry syrup, Cefibb dry syrup, Nylocef one twenty five M G dry syrup. तो ये सब जो सिरप है इनको substitute बोला जाता है। इसके अंदर भी कंटेंट सेम होता है, इनका भी वर्किंग एक्शन वगैरह सब सेम होता है। बात करेंगे इस सिरप के मूल्य के बारे में। देखिए cefakind dry syrup 125 mg का जो है ये आपको एक सौ अठहत्तर रुपये वन सेवेंटी एट रुपीज़ में 30 एम एल का एक बॉटल मिल जाता है। बात करेंगे इसके availablity के बारे में। तो देखिए, यदि आपके पास आपके डॉक्टर द्वारा लिखा गया प्रिस्क्रिप्शन है, आप इसको आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर या फिर किसी भी जनरल फार्मेसी से आसानी से खरीद सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो में जितनी जानकारी मैंने आप सभी के साथ शेयर की है सब आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। यदि आप आगे भी इसी तरह के मेडिसिन रिव्यूज़ देखना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। जो बाजू में आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसको दबा दें, उससे हमारे आगे आने वाली सारी वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाएंगी। यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक का बटन दबाएं और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें या फिर जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है उनके साथ आप इसको शेयर कर सकते हैं। वीडियो को देखने के बाद भी यदि आपके मन में कोई भी डाउट है हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं उसका उत्तर देने का प्रयत्न करूंगा। जैसे कि मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूं, कोई भी मेडिसिन्स डॉक्टर के consultation के बगैर नहीं लेनी है। मेडिसिन्स हमेशा डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेनी है। ये वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए बनाई गई है। मिलेंगे आप सभी से अगले वीडियो में कुछ नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।